इससे में आप जो आगでは करते हैं बालगनी गार्डनिंग जिसमें आप अपनी सबजियां के तो पहले तो आप इससे में कौनसी सब्जियों को आप इससे में के द्वारा ग nee — सबसे पहला जो है आप देखिए forget पूंदा उगा सकते हैं यह मैंने बैगण के आधे गरीब 1-2 मेन हो जया और देखिए इसमें जो है कितनी अच्छी मात्रा में जा है फ्रूटिंग हो रही है कि मैंने कुछ छोटे पॉंदे भी लगाए है बैगन के जो अब हलके हलके ग्रो रहे हैं एक मेने च्छोटे पॉंदे लगा रहे हैं यह एक देड़ मेने बाद इनन में भी जो है फुरुटिंग रॉना स्टाट की आप एक डूसरा आप टॉमाटर पॉंदे में लगा रहे एक नया पॉंदा रहा है इसी ड्रम में लगा कीज़ olm में बहुत जगा होती है इसलिए इसमें 3-4 पौंद जते हैं इंए टमड़ का पहुंदधा रखा यह लगा सकते हैं अप मैंने और भी टमड़िया है यह लगा रहे हैं प्रस्यों लह प्लाइब है आप करें करेंब वे दिए क्रिवर ने में दो करिम और आथ मैं ओंपि भी लागा थी इसमें यह वी लागा सकते हैं अब हुआगे ऑई मैं पोले तो आप की टो पाली की बेल भी लगा सकते हैं इस तो आप गर्मियों में बहुत पसंद किया जाता है और अच्छी फ्रूटिंग होती है देखिए मेरे पॉंदे में जो है फाल आना स्टार्ट हो चुके हैं क्योंकि मैंने एक देड़ मेना पहले लगाए हैं सब यह बीच से ग्रों कर रहे हैं तो आप इससे में खीरा भी लगा सकते है और जो है आप एक पॉंदा औरे देखिए आप जो सब्जी जो लगा सकते हैं उसमें करेला करेला भी आप इससे में बीच से ग्रों करके आराम से लगा सकते हैं इसमें भी एक देड़ महिने तक इसमें फ्लावरिंग स्टार्ड हो जाएगी और आप इससे से लाते हैं तो एंड्च भी ग्रो हो जाती है अगर आपने अब करनी है मिर्ची कोane, पॉंद भी आपको अभी जो है फूर्टिंग स्टार्ट हो जाएelnिगी में और आप इस्से अच्छी मात्रा मैं पॉंद एंट मिर्च का पहुदा ऐसा है कि आप मिट्टी इसके लिए बिलकुल वैल डेंड मिट्टी चाहिए जिसमें पानी ज्यादा नरुगे और जो है पोशक तत्वी इसमें अच्छे चीए जिससे कि आपकी मिर्च की आज देखें मैं कितनी अच्छी मिर्च हो रही है यह एक पेड है और इसमें आपके लिए प्रयाप्त मात्र में अच्छी मिर्च हो जाएगी तो आप मिर्च का पहुदा भी लगा सकते हैं इसमें सब्जी में तो लगाते हैं अगर आपके वहां बंदर हैं बंदरों से बचाओ के लिए देखी मैंने यह जो पन्नी लगा रही है कपड़े क बंदरों को बहुत प्रसंद होते हैं और रोज तोड़ ले जाते हैं अगर थोड़ा सा भी बढ़ा होगा तो बंदरों से बचाओ कि लाब इस टाइप से पन्नी बाद सकते हैं कपड़े की जिससे की पौंदे को धूब भी मिलती रहे और जो फाल है जैसमें उसको धूब और हवा मिले पनी जो है प्लास्टिक की मत बाद है कपड़े की बाद है तो उससे आपके बंदरों से बचाओ हो जाएगा मैंने देखिए सभी में पनी बादी थी आज इनका हर्वेस्टिंग का टाइम आगे है मैंने इसका वीडियो बना रखा बंदरों से जो अपने फलो कि सब्सक्रिस समयन जगाएंगे तो य Toward मेने आप 500 कि से समय अर्वेस्टिंग भी कर सकते हैं तो इस प्रकार से आप बंदरों से भी इसपाव आपनी सब्लों को जो हम नी से बचा बचासे और रखा सकते हैं आप वीडियो में मैं देख सकते हैं जो मैंने पहले बनाई जन्निवाद।